गाइस एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। अभी आपने जिस beat sync video को देखा, इसी का ट्यूटोरियल मैं आपको देने वाला हूँ। ये इंस्टाग्राम reels का एक नया ट्रेंड है और काफ़ी मस्त फनी ट्यूटोरियल है। तो देखो, इसे बनाने के लिए आपको क्या क्या चीज़ की जरूरत पड़ेगी वो सबसे पहले मैं आपको बता दूं। तो इसके लिए आपको ये अंकल वाला फुटेज चाहिए जो कि अपने डेस्कटॉप यानी कि कंप्यूटर के कीबोर्ड पे दनादन फाइट मारते नजर आ रहे हैं। तो इसे और इसके बैकग्राउंड में जो साउंड चलता है, दोनों को मैंने अपने टेलीग्राम चैनल पे अपलोड कर दिया है। आप टेलीग्राम पे जाके ये नाम सर्च करोगे तो मेरा टेलीग्राम चैनल आ जाएगा और ज्वाइन करके आसानी से डाउनलोड कर सकते हो। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके साथ ही आपको टोटल 20 फोटो की जरूरत पड़ेगी। आप देख लेना, आप अपना खुद का 20 फोटो लगा सकते हो किसी और का। और इस वीडियो को एडिट करेंगे VN video editor application पे। तो VN video editor application को आप गूगल प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो चलो बिना देरी के वीडियो के एडिटिंग को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले वीएन एडिटर एप्लीकेशन को ओपन करना है, फिर प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है, फिर न्यू प्रोजेक्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके और यहाँ से आपको वो अंकल वाला फुटेज को सिलेक्ट करना है। फिर यहाँ फोटो वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और ऑल वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आपको उस फोल्डर में जाना है जिस फोल्डर में आपने 20 फोटो रखा होगा। तो मैं उस फोल्डर में चला जाता हूँ। और फोटो सेलेक्ट करने से पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे एक सेटिंग का आइकन है, इसके ऊपर क्लिक करना है और इस टाइमिंग को आपको रखना है 0.34 पे। तो इधर की तरफ करके आप 0.34 सेलेक्ट कर सकते हो और उसका यहाँ नॉन रहने देना है, एक बार बैक कर लेना है और यहाँ से टोटल आपको 20 फोटो सेलेक्ट करना है। तो मैं जल्दी से 20 फोटो सेलेक्ट कर लेता हूँ। देखो टाइमिंग सेलेक्ट करने से क्या हुआ कि हमारा सभी फोटो का टाइमिंग 0.34 सेकेंड ही रहेगा। तो 20 फोटो सेलेक्ट करने के बाद आपको इस एरो पे क्लिक कर देना है और कुछ इस तरह से देखो यहाँ पे ये फुटेज और फोटो सभी आ चुके हैं, लेकिन लास्ट में एक इनपुट टाइटल भी है, इसे डिलीट कर देना है। तो इसके ऊपर क्लिक करके यहाँ से कर देते हैं डिलीट। अब इसके ऊपर म्यूजिक लगाना है बैकग्राउंड में, तो म्यूजिक वाले ऑप्शन पे क्लिक करो, फिर यहाँ म्यूजिक पे क्लिक कर दो और यहाँ से ये keyboard Beat Sync वाले साउंड को चूज कर लेना है और यहाँ पे ओके कर देना है। तो देख सकते हो कि साउंड यहाँ पे लग चुका है। अब इसमें हमें इफेक्ट लगाना है इस फोटोज में और वीडियो हो जाएगा रेडी। तो सबसे पहले किसी भी फोटो के शुरू में आ जाना है, एफएक्स पे क्लिक करना है, व्हाइट पे क्लिक करके और इस एरो को हाफ कर देना है यहाँ पे, ठीक है, और अप्लाई टू ऑल कर देना है। उसके बाद एक और इफेक्ट हमें लगाना है, तो किसी भी फोटो को सिलेक्ट रहने दो और इधर की तरफ लेफ्ट की साइड में जब ड्रैग करोगे तो जूम का एक ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करना और फिर इधर की तरफ ड्रैग करोगे तो यहाँ मूव डाउन का एक ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करके अप्लाई टू ऑल कर दो। तो सभी पे ये जो है इफेक्ट लागू हो जाएगा, यानी कि सभी पे अप्लाई हो जाएगा। अब मैं आपको एक बार प्ले करके दिखाता हूँ।
वीडियो जैसे ही रेडी हो जाएगा यहाँ से आपको एक्सपोर्ट करना है, तो इस पर क्लिक करना है। यहाँ से रेजोल्यूशन आप सिलेक्ट कर सकते हो 720p pixel और 1080 पिक्सल, और यहाँ आपको ओके कर देना है। बस आपका वीडियो एक्सपोर्ट होना स्टार्ट हो जाएगा। जैसे ही वीडियो एक्सपोर्ट हो जाता है आपको इंस्टाग्राम reels के उसी साउंड पे इसे अपलोड करना है जिस साउंड पे ऐसा वीडियो अपलोड किया गया है। तो फाइनली वीडियो एक्सपोर्ट हो चुका है। यहाँ सेव टू एल्बम पे क्लिक कर देना, आपका वीडियो आपके मेमोरी कार्ड में सेव हो चुका है। सो गाइस यही था आज का ट्यूटोरियल। I hope कि आपको समझ में आ गया हो कि ऐसा वीडियो बनाते कैसे। अगर आपको ट्यूटोरियल समझ में आ गया तो एक लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट किए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, क्योंकि इस तरह की जो भी ट्रेंडिंग वीडियो reels पे आती है सभी का ट्यूटोरियल मैं जल्दी ही अपलोड करता हूँ। तो मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।